आज पाठ नंबर दो और पाठ नंबर तीन का रिवीजन होगा। पाठ नंबर दो, पाठ का नाम है जिराफ, पेज नंबर सेवनटीन, शब्द अर्थ। कठिनाई, मुश्किल, शत्रु, दुश्मन, आक्रमण, हमला, जबड़ा, मुँह में नीचे ऊपर की हड्डी जिसमें दांत जड़े होते हैं, डग, कदम, राष्ट्रीय, राष्ट्र का। पेज नंबर ट्वेंटी, उचित विकल्प के सामने सही का निशान लगाइए। तीन विकल्प दिए हैं जिसमें से एक उत्तर इसका सही है। जिराफ किस तरह रहना पसंद करता है? झुंड बनाकर, अकेले, बैठे बैठे। उत्तर है झुंड बनाकर। शरीर की तुलना में जिराफ का मुंह कैसा होता है? काफी लंबा, काफी छोटा, काफी मोटा। उत्तर काफी छोटा। जिराफ का भार लगभग कितना होता है? 2000 किलोग्राम, 1200 किलोग्राम, 500 किलोग्राम। उत्तर 1200 किलोग्राम। जिराफ किससे दूर रहता है? कीचड़ और दलदल से, नदी नालों से, पहाड़ों से। कीचड़ और दलदल से। उत्तर। अगला क्वेश्चन है, सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। Fill in the blanks. Giraffe संसार का सबसे डैश जानवर है। उत्तर ऊंचा। जिराफ किसी को डैश नहीं पहुंचाता है। हानि। हानि माने नुकसान भी होता है। जिराफ का वजन बहुत डैश होता है, अधिक। जिराफ हमेशा अपने डैश से ही अपनी रक्षा करता है। पैरों। उत्तर पैरों। जिराफ की दृष्टि बहुत डैश होती है, तेज। पेज नंबर ट्वेंटी वन, प्रश्न उत्तर। जिराफ दिखने में कैसा होता है? जिराफ संसार का सबसे ऊंचा जानवर है। इसके शरीर में भूरे चौकोर धब्बे होते हैं। जिराफ कैसे स्थान पर रहना पसंद करता है? जिराफ सूखी और कड़ी जमीन पर रहना पसंद करता है। जिराफ क्या खाता है? जिराफ ऊंचे पेड़ों की पत्तियां तोड़कर खाता है। पैर लंबे होने के कारण जिराफ को क्या क्या कठिनाइयां होती हैं? पैर लंबे होने के कारण जिराफ जमीन से कोई चीज मुंह में नहीं उठा पाता। नीचे दिए गए शब्दों के सामने एक वचन या बहुवचन लिखिए। एक वचन के आगे बहुवचन लिखना, अगर शब्द बहुवचन का है तो उसके आगे एक वचन लिखना है। जैसे है टहनियां, टहनियां बहुवचन है, उसका एक वचन होगा टहनी। पत्तियां, पत्ती। चीज, चीजें। कठिनाई, कठिनाइयां। धारी, धारियां।
पाठ नंबर तीन, पेज नंबर ट्वेंटी फाइव, शब्द अर्थ हैं मित्र मंडली, दोस्तों का दल, चकित, हैरान, कद्दू, काशीफल, दुहना, थनों से दूध निकालना, अनुमति, आज्ञा, जलपान, चाय नाश्ता, हाट, छोटा बाज़ार, लोकगीत, गाँव में गाए जाने वाले गीत, साँझ, शाम, आँखें नम होना, आँखों में आँसू आना। पेज नंबर थर्टी, उचित विकल्प के सामने सही का निशान लगाइए। नाना जी की गाय का नाम क्या था? तीन ऑप्शन हैं, कपिला, धेनु, लालिमा। उत्तर है कपिला। काव्या और उसके मित्रों को कौन टुकुर टुकुर देख रहा था? नौकर, किसान, बछड़ा। उत्तर बछड़ा। बच्चे क्या सुनकर चकित रह गए? मूंगफलियों के बारे में, गाँव के बारे में, कपिला के बारे में। उत्तर मूंगफलियों के बारे में। इसके बाद है खाली शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। नाना जी की गाय का नाम डैश था, कपिला। काव्या नानी से डैश गई, लिपट। जलपान करके बच्चे नाना जी के साथ गाँव डैश गए घूमने। खेतों में तरह तरह की फ़सलें और डैश लगी हुई थीं, सब्ज़ियाँ। एक खेत में कुछ स्त्रियाँ काम करते हुए डैश गुनगुना रही थीं, लोकगीत। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। काव्या मित्र मंडली को नाना जी के घर की क्या क्या बातें बताती थीं? काव्या मित्र मंडली को खेतों में उगने वाले फल, सब्जियों तथा कपिला गाय के विषय में बताती थी। अगला प्रश्न है पेज नंबर थर्टी वन में, नाना जी के घर जाते समय बच्चों ने जीप में क्या क्या किया? बच्चे सब खुश थे। किसी ने गाना सुनाया तो किसी ने चुटकुला सुनाया। विहान गधे की आवाज़ निकाल रहा था। नाना जी के खेतों में जाकर बच्चों ने क्या क्या देखा और खाया। खेतों में बच्चों ने आलू, टमाटर, मूली आदि के पौधे देखे तथा ताजा ताजा गुड़ बनते हुए देखा। बच्चों को नानी ने क्या क्या खिलाया? बच्चों को नानी ने पूरियाँ, कचौड़ियाँ, पकौड़ियाँ, सब्ज़ी तथा चटनी खिलाई। फिर है उल्टे अर्थ वाले शब्द चुनकर लिखिए। उल्टे अर्थ ढूँढने हैं हमको।
मित्र मित्र का उल्टा अर्थ होगा शत्रु। गाँव, शहर। प्रसन्न, अप्रसन्न। मंद, तीव्र। तो इस तरह क्लास थ्री, पाठ नंबर दो और पाठ नंबर तीन का ये रिवीजन था। Thank you.